शन्नो मित्र शं वरुणः शन्नो भवत्वर्यमा शन्न इन्द्रो बृहस्पतिः शन्नो विष्णुरुक्रमः। नमो ब्रह्मणे नमस्ते वायो त्वमेव प्रत्यक्षं ब्रह्मासि। त्वामेव प्रत्यक्षं ब्रह्म वदिष्यामि, ऋतं वदिष्यामि, सत्यं वदिष्यामि। तन्मामवतु तद्वक्तारमवतु अवतु माम् अवतु वक्तारम्। ॐ स्वस्ति स्वस्ति स्वस्ति। Swami News के इस प्रतिदिन के योग व स्वास्थ्य के कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन करते हैं। इस कार्यक्रम को हम जो प्रत्येक दिन हमारा इस Swami News के फेसबुक चैनल पर चलता है, आज हम दैनिक योगाभ्यास क्रम बताएँगे। दैनिक योगाभ्यास क्रम क्या होता है, कौन-कौन से आसन प्रतिदिन आप अपने शरीर को हल्का, स्फूर्तिवान और बलवान बनाने के लिए करें, जिससे कि हमारे लाइफ स्टाइल डिजीज भी हमसे दूर रहेंगी। वो सब हम अभ्यासों को डेली करें। प्रार्थना हमने की मंत्र पाठ के साथ में। अपने सबसे पहले सूक्ष्म व्यायाम, पैरों से हम चलते हैं, सिर तक चलेंगे और कुछ आसन, कुछ व्यायामों को देखेंगे, कुछ योगासन, कुछ व्यायामों को देखेंगे। सबसे पहला पहला अभ्यास अपने पैरों के सूक्ष्म व्यायाम हम कर रहे हैं। कमर को सीधा रखें, दंडासन में बैठने का प्रयास करें। दंडासन यानी बिल्कुल सीधे, दंड यानी डंडा, डंडे की तरह बिल्कुल सीधा कर ले, ऊपर से भी और इधर नीचे से भी, अपर पार्ट भी लोअर पार्ट भी, दो डंडे जैसे हो जाए। श्वास पूरा भरें और पूरा खींचें और थोड़ा सा अगर एड़ियों में गैप रखें तो ये अंगूठा जमीन को छू जाए और फिर वापस आ जाए। जूम कर, फिर से ऐसे चलें। श्वास भर के ऐसे अंगूठा दोनों को मिलाएँ और इन अंगूठों को जमीन से छुआएँ। सूक्ष्म व्यायाम, सूक्ष्म व्यायाम पैरों के लोअर पार्ट के, लोअर पार्ट के सूक्ष्म व्यायामों को हम कर रहे हैं। अब दोनों पैरों को पास में कर लेंगे। श्वास भरें, पूरा आगे तक खींचें, पूरा आगे तक। आपको जूम करके दिखा रहे हैं, आपको दिखेगा पैर कैसे संचालित हो रहे हैं, पैर कैसे चल रहे हैं।
श्वास पूरा भरकर और इतना आगे लाने की कोशिश करें। ये पैरों की कमज़ोरी, ये बाइंटे आना, ये क्रैम्प्स आना, ये पैर का सो जाना, ये पैर में मोच आना, ये सब चीज़ें दूर हो जाएँगी यदि पैर मज़बूत हो गए, पैरों की मांसपेशियाँ मज़बूत हो गई तो ये इसी से होंगी। पैरों की कमज़ोरी बहुत ज़्यादा देर खड़ा ही नहीं रहा जाता। थोड़ा सा किसी को लाइन में खड़ा कर दिया तो वो यहाँ तो बैठ जाएगा। तीसरा अभ्यास हाथ पीछे करके करना, या झूठ बोलेगा कि मैं पहले आया था, मैं तो पहले का लगा हुआ था। खड़ा ही नहीं, धैर्य नहीं है जीवन में, पैरों में भी ताकत नहीं है और मन को भी, मन भी बलवान नहीं है। निष्ठापूर्वक जीवन जीने वाला व्यक्ति संतुष्ट रहता है। जो ईमानदारी से जीवन को जीता है ना, वो संतुष्ट रहता है। पूरा गोल गोल घुमाओ, पैरों में ताकत आ जाएगी, ज़्यादा चल पाएँगे, ज़्यादा दौड़ पाएँगे और पैर सोएगा नहीं, पैर में मोच नहीं आएगी और बाइटे नहीं आएँगे। बाइटे की बहुत बड़ी समस्या होने लग गई। श्वास भरते हुए, श्वास छोड़ते हुए, प्राणायाम पूर्वक एक एक अभ्यास को करें ऐसे। पूरा राउंड लगाओ, पैर को कस के रखो। बेला अमृत गया, आलसी सो रहा, बन अभागा। साथी सारे जगे तू न जागा, ओ साथी सारे जगे तू न जागा। बेला दूसरे पैर से करो और सुबह जल्दी उठने की कोशिश करो। बेला आप सब के लिए ही तो इस कार्यक्रम का टाइम थोड़ा डिले किया है, जिससे कि सुबह छह बजे उठ करके सभी लोग नहीं कर पाते हैं, तो अभी भी काफी सारे लोग कर सकते हैं। मैं देख पा रहा हूँ हमारे Swami News के काफी दर्शक हमारे साथ ऑनलाइन जुड़े हुए हैं। किन्हीं का कोई प्रश्न भी हो तो वे भी इस कमेंट सेक्शन में पूछ कर सकते हैं लिख करके। ये लाइव कार्यक्रम चल रहा है आप सभी के सामने, ये कोई रिकॉर्डेड कार्यक्रम नहीं है, ये अभी हो रहा है और अभी के अभी आप सब देख पा रहे हैं। और यही कार्यक्रम कल यूट्यूब पर सुबह सात बजे चलेगा। तो इस प्रकार से हमने सूक्ष्म व्यायाम अपने घुटने, अपने टखनों और अपने हिप जॉइंट के, जिसको हम कूल्हे का जोड़ कहते हैं, इसके किए। अगला अभ्यास हम कर रहे हैं, एक एड़ी को दूसरी जंघा पर लगाएँगे, ऐसे यूँ लगेगी, श्वास बाहर होगा।
पूरा अधिक से अधिक यहाँ की बजाय और ऊपर, यहाँ की बजाय और ऊपर और ऊपर यहाँ लाने की कोशिश करें। ये प्रयास करें, इससे घुटनों के दर्द में भी विशेष लाभ होने वाला है, ये तय है। अगला अभ्यास, एक एड़ी को दूसरी ओर फेंकें, श्वास बाहर, फिर श्वास भर के वापस, श्वास बाहर दूसरी ओर फेंकें। दैनिक योगाभ्यास क्रम, रोज करने योग्य कुछ योगासन और कुछ प्राणायाम, कुछ व्यायाम, ये सारे व्यायाम चल रहे हैं। सूक्ष्म व्यायाम कहते हैं इनको, कोई स्थूल व्यायाम है इनमें से और कोई सूक्ष्म व्यायाम है। एक एड़ी को दूसरे पंजे पर रख के श्वास बाहर और अंगूठे को ज़मीन से लगाएँ, विपरीत दिशा में गर्दन दूसरी ओर। विपरीत दिशा में, जैसे राइट वाला पैर है तो लेफ़्ट साइड में इसके अंगूठे को लगाएँगे और गर्दन राइट साइड में, श्वास बाहर। थोड़ी देर रोके, कमर पर, पेट पर खिंचाव, तनाव का अनुभव करें, श्वास सामान्य रूप से रोक कर रखें और श्वास भरते हुए वापस आ जाएँ। श्वास फिर से बाहर छोड़ें, फिर इसको सामान्य रूप से रोक कर रखें और इस लेफ़्ट वाले पैर के अंगूठे को इधर राइट साइड में ज़मीन पर लगाएँ। श्वास पूरा बाहर, कमर पर, पेट पर खिंचाव, तनाव अनुभव करें, वापस आ जाएँ। कुछ लोगों को ये सारा बैकग्राउंड दिख नहीं रहा होगा तो मैं और थोड़ा सा इसको पीछे कर लेता हूँ, आप लोगों की सुविधा के लिए सब दर्शकों को दिख पाएगा। चलिए अगला उसी अभ्यास को कर रहे हैं। मतलब आपको लेफ़्ट वाले को लेफ़्ट साइड में तो लगाना ही नहीं है, लेफ़्ट वाले को राइट में लगाना है। श्वास बाहर और पीछे दूसरी तरफ़ देखें, वापस आ जाए। कुछ तो समय निकाल आत्मशुद्धि के लिए, नर जन्म का उद्देश्य न केवल विलास है, आनंद स्रोत बह रहा, तू क्यों उदास है, आनंद स्रोत बह रहा। अगला अभ्यास, जो लोग शिकायत करते रहते हैं कि मेरे से पद्मासन नहीं लग रहा, वैसे तो ऐसे लग जाता है ये पद्मासन, अब शिकायत कर रहे हैं जी मेरे से तो इतने टाइम हो गया पद्मासन लग ही नहीं रहा, लगता ही नहीं है, कोई तरीका बताओ। तो तरीके के लिए मैंने आपको ये वाले एक्सरसाइज बताई, ये तो करनी है। उसके अलावा क्या करना, दोनों पैरों को सामने खोल के बैठ जाना और एक इस एड़ी को लगाना इस जंघा के मूल में, यहाँ पर लगा दो।
और इन हाथों में, हाथों को मतलब उंगलियों को उंगलियों में फंसा देना, ऐसे हाथ का इंटरलॉक हो जाए। और इस घुटने के ठीक नीचे यूँ लगाना और श्वास पूरा बाहर करना, कमर सीधी करना, पूरा छाती से लगाने की कोशिश करना, सीने से स्पर्श करने की कोशिश करना, श्वास बाहर, बाकी सीधे बैठे रहो। यूँ नहीं कि आपको यूँ झुकना नहीं है, इसको पास में लाओ, आपको नीचे नहीं जाना, और थोड़ी देर रोक के रखो। कूल्हे के जोड़ पर, हिप जॉइंट पर मन को टिकाओ और फिर श्वास भरें और इस हाथ के इंटरलॉक को ऊपर से नीचे इस घुटने को धक्का दें। श्वास भरते हुए इसको जमीन से लगाने की कोशिश करें। इसको आप कई बार करें, चार पांच बार, दस बार तक, जितने जल्दी आपको पद्मासन लगाने की इच्छा है उतना जल्दी लग जाएगा, लेकिन जितनी संख्या में आप इसको करते रहेंगे उससे और ज़्यादा हिप जॉइंट हमारा फ्लेक्सिबल होगा। चलिए दूसरी तरफ से भी ऐसे ही श्वास इसको पूरा अंदर की तरफ लगाते हैं ताकि ये यहाँ से गिरे नहीं, फिसले नहीं, इसको पूरा अंदर लगाते हैं। श्वास बाहर, इसको सीने से लगा, छाती से लगा। दैनिक योगाभ्यास क्रम का आज भाग एक है। अब ये चलेगा कुछ दिन तक। रोज कौन से कौन से अभ्यासों को करें, हम बहुत सोचते रहते हैं बहुत सारे लोग कि रोज क्या करें, तो रोज वही अभ्यास करें डेली, थोड़े थोड़े बदल करके कर सकते हैं। अगला अभ्यास पांचवी प्रैक्टिस, ये पैर इसके बीच का हिस्सा, अपने कोहनी का ये आगे का हिस्सा यानी कलाई का, भुजा का, इस ऐसे लॉक कर लेंगे। और दूसरा इस घुटने के थोड़ा नीचे इधर जंघा से ऐसे लॉक कर देंगे। और ये लॉक होने के बाद आराम से ये उंगलियां उंगलियों में फंस जाएगी, हाथ इंटरलॉक हो जाएगा। और फिर श्वास बाहर और एक तरफ घूम जाए, पीछे देखें, जितना हो सके उतना रुकें, फिर वापस आ जाए। फिर श्वास बाहर, पीछे देखें दूसरी तरफ, जितना हो सके उतना रुकें, फिर वापस आ जाए। अब इसको शीघ्रता से भी इसको व्यायाम की तरह से ऐसे करें। ऐसे चलते रहे, आठ आठ दस दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस बार करते रहें लगातार। ऐसे दूसरे पैर से भी आपको अभ्यास करना है। ये सूक्ष्म और स्थूल व्यायाम है, ये शरीर को हल्का बनाते हैं। श्वास बाहर, पीछे, श्वास भर के वापस, फिर श्वास बाहर, पीछे, श्वास भर के वापस।
कुछ तो समय निकाल आत्मशुद्धि के लिए। नर जन्म का उद्देश्य न केवल विलास है, आनंद स्रोत बह रहा, तू क्यों उदास है? देखो ये वैसे तो गोमुखास गो रक्षासन कहलाता है, भद्रासन भी इसी की तरह से होता है। ये एड़ियाँ दोनों सीवनी नाड़ी मलमूत्र द्वार के पास में लग जाती हैं, इसको कहते हैं गोरक्षासन। और इसको हम दूसरे तरीके से भी करते हैं, दोनों एड़ियों को ऐसे लगा देते हैं, दोनों पैर तलवे आपस में जुड़ जाते हैं और दोनों हाथ ऐसे, और इन घुटनों को सीधा करते जाएं, बिल्कुल एक सीधी 180 डिग्री के कोण में करते जाएं, कमर सीधी और सामने की ओर एक बिंदु को देखते रहें। गोरक्षासन। सिद्धं पद्मं तथा भद्रं मुक्तं वज्रं च स्वस्तिकं सिंहं च गोमुखं वीरं धनुरासनमेव च मृतं गुप्तं तथा मात्स्यं मत्स्येन्द्रासनमेव च गोरक्षं पश्चिमोत्तानम् उत्कटं संकटं तथा मयूरं कुक्कुटं कूर्मं तथा चोत्तानकूर्मकम् उत्तानमण्डूकं वृक्षं मण्डूकं गरुडं वृषं मयूरं कुक्कुटं कूर्मं तथा चोत्तानकूर्मकम् उत्तानमण्डूकं वृक्षं मण्डूकं गरुडं वृक्षं शलभं मकरं चोष्ट्रं भुजङ्गं योगमासनं द्वात्रिंशदासनान्येव मर्त्ये सिद्धिप्रदानि च। ये बत्तीस आसन महर्षि घेरंड बता रहे हैं। ये हाथ नीचे और रिलैक्स विश्राम। तो इस तरह से हमें आसनों के अभ्यास को भी करके अपने शरीर को शक्ति प्रदान करनी चाहिए। प्रत्येक दिन शक्ति मिलेगी, प्रत्येक दिन ऊर्जा मिलेगी। दोनों पैरों को ऐसे फासला करना और दोनों पैरों के फांस, अभी तो हम सारा लोअर पार्ट को ही देख रहे हैं, अभी अभी तो अपर पार्ट के सूक्ष्म व्यायाम स्थूल व्यायाम आए ही नहीं, अभी तो सब लोअर पार्ट चल रहा है। आज हम बैठे बैठे के अभ्यास देख रहे हैं। दैनिक योगाभ्यास क्रम का ये भाग एक है। एक हाथ दाएं और बाएं हाथ दोनों को कोशिश करें, देखो अंगूठा बड़ी वाली उंगली अंगूठे को छू रही है, अच्छी बात है। बिना घुटनों को मोड़े छू रही है तो अच्छी बात, नहीं छू रही है कुछ दूरी पर है, धीरे धीरे कोशिश करें, श्वास बाहर और आगे आए और आगे आए और आगे आए और ऐसे छू छूने लग जाएगी। जरूरी नहीं है सबकी छुए, लेकिन प्रयास रोज जारी रखें। जिनके कमर में दर्द है वे लोग ज़्यादा जोर ना लगाएं, कमर में दर्द वाले ज़्यादा जोर लगाएंगे कमर का दर्द बढ़ जाएगा, ये ध्यान रखना है आपको। तो इस तरह से दाएँ हाथ को दाएँ पैर से टच करना है और एक हाथ को पीछे ले जाना है, श्वास बाहर। सुन लो सुन लो काम की बात, योगासन के बहुत हैं लाभ। सुन लो सुन लो काम की बात, योगाभ्यास के बहुत हैं लाभ। तन मन रखे निर्विकार, करें रोज सूर्य नमस्कार। अंतर मन में हो अनुशासन, जब हम करते वज्रासन। विपरीत दिशा से इसका गैप नाप लेना, एक, दो और तीन, इस तीन बालिश्त का फासला दोनों पैरों में हो जाए तो ये ठीक ठाक सा बन जाता है। अब दाएँ पैर को बाएँ हाथ से या बाएँ हाथ को दाएँ पैर से इस प्रकार से विपरीत दिशा में लगाना है। ऐसे पकड़ के देखो एक बार श्वास बाहर, पीछे देखो, पीछे एक हाथ, उस हाथ की तरफ़ देखने का प्रयास करें, थोड़ी देर रुके और फिर वापस श्वास भर के आ जाए, फिर श्वास बाहर। ये कुछ लोग पेट से बहुत परेशान हैं कि पेट कब अंदर होगा, पेट को कैसे अंदर किया जाए, तो पेट पर चोट करो अलग अलग आसनों और व्यायामों की, अपने आप अंदर हो जाए, मेल्ट होने लगेगी इसके ऊपर की फैट, कार्बोहाइड्रेट, सब प्रोटीन अपने आप काम में आने लगेगा। अन्न को कम खाओ पहले, सलाद को ज़्यादा लो, सूप को, जूसेस को लो। श्वास बाहर और बाहर, कई कई बार करें। पेट पर चोट, सर्दियों में पेट का बढ़ना स्वाभाविक है, इसलिए बढ़ने मत दो। परसों हमने कार्यक्रम किया था कि पेट पर कैसे काम किया जाए, परसों से भी एक दिन पहले किया था, पेट पर कैसे काम किया जाए। तो पेट पर कैसे कैसे काम किया जाए, तो ये सारे व्यायाम पेट पर प्रभावित, पेट को प्रभावित करने वाले। दो बालिश्त का फासला आ जाएगा, दो ब्लांत। अब पैर रखें, हाथों को ऐसे फिर उंगलियाँ फंसाएँ आपस में और इसको पूरा इंटरलॉक करके रखें और पूरा ऐसे बंद कर लेंगे। श्वास बाहर, एक पैर तक जाएँ, रोकें, फिर दूसरे पैर तक जाएँ, रोकें, घुटना नहीं मोड़ना, जरूरी नहीं आप पहले पैर तक जा सकें, इतना जा सकते हैं कोई बात नहीं। ये एक, ये दो, और फिर थोड़ा पीछे जाएँ और इस मुट्ठी को यहाँ लगाएँ। ऐसे चक्र लग जाएगा तो चक्की चालन हो जाएगा। श्वास बाहर आगे जा रहे हैं, श्वास भरते हुए पीछे। सारी चीजें आज धीरे धीरे इसकी बारीकी के साथ बता रहे हैं। लोग सोचते हैं चक्की चालन बड़ा आसान होता है, आसान नहीं, आप ढंग से करोगे तो दस बार भी मुश्किल तो होगी करने में, और फिर अभ्यास होते होते ये पचास बार तक कर सकते हैं।
आगे झुकना उसको नहीं है जिनको कमर दर्द रहता है। ये ध्यान रखने की बातें हैं, वे लोग बिल्कुल भी आगे ना झुके। कमर दर्द वाले सभी लोगों को आगे झुकना मना है, ये ध्यान रखना। छुट्टी, संडे को छुट्टी कर लेते हैं कुछ लोग कि संडे को योग नहीं करेंगे। संडे को योग ज़्यादा करो, संडे को योग ज़्यादा करो। छुट्टी की भी छुट्टी कर दोगे तो रोगों की छुट्टी हो जाएगी, रोगों की। श्वास बाहर। और आपको ऐसे समस्या आ रही है तो दोनों पैरों को मिला लो। ऐसे अगर किसी किसी को समस्या आती है, पूरा नहीं कर पाता तो पैरों को मिला करके ऐसे करो। ऐसे लंबे लंबे श्वास के साथ चक्की चालन का अभ्यास करते रहें, बिना रुके बिना थके। अनवरत चरई वैती चरई वैती चरन वै मधुविंदती चरन स्वादुम उदुम्बरम सूर्यस्य पश्य श्रेमाणम यो न तंद्रयते चरन चरई वैती चरई वै। दूसरी तरह से, दूसरी तरफ़ से। फिर मत कहना कुछ कर न सके, फिर मत कहना कुछ कर न सके, जीवन अपना संवर न सके। फिर मत कहना कुछ कर न सके, फिर मत कहना कुछ कर न सके। चक्की चालन के बाद नौका चालन अगला अभ्यास। श्वास बाहर, मुट्ठियाँ अंदर, ऐसे मुट्ठियों में अंगूठा अंदर, श्वास बाहर, श्वास भर के पीछे जाएँ और श्वास बाहर आगे जाएँ। ऐसे उल्टा भी चला लेंगे। चक्की चालन के बाद हम अब नौका चालन को कर रहे हैं। एक तरफ़ हमने अभ्यास किया, अब हम इसको विपरीत दिशा से कर रहे हैं। अभी हम कमर तक पहुँच चुके हैं, पैरों से हमने शुरू किया था, कमर तक पहुँच चुके हैं। अगला अभ्यास, रिलैक्स, विश्राम। अब हम बैठ जाएँ सीधे होकर। ऐसे रोज करना, शरीर को ऐसे कहा भी गया, न तस्य रोगो न जरा न मृत्यु प्राप्तस्य योगाग्निमयं शरीरम। वह व्यक्ति रोगी नहीं होता, वह व्यक्ति बूढ़ा नहीं होता, जो व्यक्ति योग की अग्नि में अपने शरीर को तपाता है और योग की अग्नि में अपने शरीर को तैयार कर लेता है। न तस्य रोगो न जरा न मृत्यु प्राप्तस्य योगाग्निमयम शरीरम। एक हाथ को आगे रखें, इसके ठीक पीछे सीध में पूरा सीध में श्वास पूरा बाहर छोड़ करके ज़मीन पर रख दें इस हाथ को और धीरे धीरे पूरा घूमने का प्रयास करें। अधिक से अधिक घूमने का प्रयास करें। श्वास भरते हुए वापस आ जाए, पाँच पाँच दस सेकंड करें एक एक अभ्यास। योग के इस नियमित अभ्यास को हमें कभी छोड़ना नहीं चाहिए। अगला अभ्यास हम सूक्ष्म व्यायाम कर रहे हैं अपर पार्ट के, ऊपर के भाग के। ऊपर के भाग से चलते हैं। सबसे पहला अभ्यास हम गर्दन का करते हैं। श्वास भरते हुए गर्दन पीछे ले जाओ। पहले तो चलो एक एक करके अभ्यास बताते हैं। ब्रह्म मुद्रा वाला बता रहे जो थायराइड है जिनको जिनको सर्वाइकल स्पॉन्डोलाइटिस है, उन लोगों को कौन से अभ्यास करने चाहिए और किन को कौन से नहीं करना चाहिए। श्वास पूरा बाहर, इस ठोड़ी को यहाँ कंठकूप से लगा देंगे। दबा के रखें थोड़ी देर। थायराइड वाले जितने भी हैं, उनको ये ब्रह्म मुद्रा अवश्य करनी है। जब पसीना आने लगे कुछ व्यायामों से तो अपने पसीने को अवश्य पहुँचे, पसीने को बहते नहीं रहने देना। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है, गर्मी में बिना पंखे के योग करते हैं, बोलते हैं जितना पसीना आ रहा है डिहाइड्रेशन हो जाएगा, पंखा चला के योग करो। सर्दी में पंखे की आवश्यकता ही नहीं। श्वास पूरा भर के पीछे जाए। योग करने से, इन व्यायामों को करने से लेरिंजाइटिस, फेरेंजाइटिस, टॉन्सिलाइटिस आदि आदि रोगों में भी विशेष लाभ होता है। दाएँ तरफ़ घूम जाए, कान को कंधे से लगाने का प्रयास, श्वास बाहर। श्वास भरते हुए वापस आ जाए, फिर श्वास बाहर।
तीन तीन बार प्रत्येक अभ्यास को कर सकते हैं। ढीला छोड़ते हुए करना, तनाव मत लेना। श्वास बाहर, दाईं ओर। तीसरा अभ्यास कर रहे हैं, ऐसे घुमा ले। श्वास भरते हुए वापस आ जाए, फिर श्वास बाहर, श्वास भरते हुए वापस आ जाए। अब गोल गोल घुमाए, चौथा अभ्यास। श्वास भरते हुए पीछे ले जाओ, श्वास छोड़ते हुए वापस आगे लाओ। Slowly slowly complete and full movement every practice do with breathing. हर अभ्यास को श्वास के साथ करो। ये बिगिनर्स के लिए बहुत अच्छा कार्यक्रम है आज का। जो लोग योग शुरू करना चाहते हैं वे सब इन अभ्यासों से शुरू करें, शरीर खुलने लगेगा, फिर आसन भी कर पाएंगे। आज का हमने सत्र ही प्रारंभिक साधकों के लिए रखा है। जो पुराने हैं वो तो करें ही करें, लेकिन प्रारंभिक साधकों के लिए बहुत उपयोगी सत्र है। अगला अभ्यास, ये गर्दन के सूक्ष्म व्यायाम होने के बाद अपने कंधों पर चलते अपने कंधों को गोल गोल घुमाएंगे। दोनों घुटनों पर ऐसे हाथ रख लो, श्वास पूरा भरे और ऐसे गोल घुमाओ, मतलब पूरा पीछे की तरफ कंधे ले जाएंगे, श्वास भरते हुए, और नीचे जब उतारेंगे तो श्वास छोड़ते हुए ऐसे पूरा बड़ा राउंड लगाना। केवल पांच बार, ज्यादा बार नहीं करना। अच्छे ढंग से करें तो पांच बार का अभ्यास ही बहुत है, सही ढंग से ना करें तो पच्चीस बार का अभ्यास भी कम है, अधूरा है। उल्टा चला लेंगे, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। योग में यह हमें ध्यान रखना है, जिस अभ्यास को हम क्लॉकवाइज कर रहे हैं उसको एंटी क्लॉकवाइज भी करना है, जिस अभ्यास को दाएं तरफ से कर रहे हैं उसको बाईं ओर से भी करना है। श्वास भरते हुए हाथों को ऊपर ले जाएं और श्वास छोड़ते हुए हाथों को नीचे जमीन से लगाएं, बड़ी उंगली को ऐसे जमीन से लगाएं। श्वास भरते श्वास छोड़ते हुए चलते रहे लगातार बिना रुके।
उठो जवान देश की वसुंधरा पुकारती, ये देश है पुकारता, पुकारती माँ भारती। उठो जवान देश की, रगों में तेरे बह रहा है खून राम श्याम का, जगत गुरु गोविंद और राजपूत शान का। तू चल पड़ा तो चल पड़ेगी साथ तेरे भारती, ये देश है पुकारता, पुकारती माँ भारती। उठो जवान देश की, उठो जवान देश की वसुंधरा पुकार। उठा खड़ग बड़ा कदम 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 बढ़ाए जा, कदम कदम को दुश्मनों, कदम कदम पे दुश्मनों के धड़ से सर उड़ाए जा। उठेगा विश्व हाथ जोड़ करने तेरी आरती, ये देश है पुकारता, पुकारती माँ भारती। उठो जवान देश की, ये शत्रु, ये दुश्मन हमारे भीतर बैठे हुए हैं, नफरत के रूप में बैठे हुए हैं, स्वार्थ के रूप में बैठे हुए हैं, बेईमानी के रूप में बैठे हुए हैं और अब्रह्मचर्य के रूप में बैठे हुए हैं, गंदे बुरे विचारों के रूप में बैठे हुए हैं। इनको उखाड़ते चले जाओ। योग के, ध्यान के, प्राणायाम के, आसनों के, व्यायाम के अभ्यास से सारे शत्रुओं को उखाड़ दो। तोड़ कर धरा को फोड़, आसमां की कालिमा जगा दे, सुप्रभात को फैला दे अपनी लालिमा। तेरी शुभ कीर्ति विश्व संकटों को तारती, ये देश है पुकारता, पुकारती माँ भारती। उठो जवान देश की। अपने में से ही निकल निकल करके कोई जाए, वो व्यक्ति ज्यादा हानि करता है, बाहर का व्यक्ति कम हानि करता है। अपने अंदर से ही कई लोग शत्रु के रूप में पनपते हैं। जैसे हम सब के मनों में, हम सब के शरीर में रोग आते हैं, जैसे मन में कई सारे बुरे विचार आते हैं, वो सब हमारे शत्रु हैं। अगर उनको समय पर आपने समाप्त कर दिया और मन को ऐसा बना दिया कि ये दुष्ट विचार उठे ही नहीं, क्योंकि जब तक आप अच्छी फसल नहीं बोएंगे अच्छे विचारों की, ये खरपतवार उगती रहेगी। आप ये मत सोचो कि मैं गलत काम या गलत विचार तो उठा ही नहीं रहा, नहीं उठा रहे तो भी खरपतवार की तरह उठेगी। जमीन में जब कुछ नहीं बोया जाता तब भी खरपतवार उगती है और वो कई सारे जहरीले पौधे होते हैं, उन सबको समय समय पर काट करके जमीन को शुद्ध करते रहना चाहिए। इसीलिए प्रत्येक दिन हमें स्वाध्याय, अच्छी पुस्तकों का पठन पाठन करना चाहिए। ऐसे चले, श्वास भरते श्वास छोड़ते हुए। ये सारे व्यायाम हैं कंधों के, भुजाओं के, जो लोग लगातार ऑफिस में बैठते हैं, कंप्यूटर पर बैठते हैं, जो लेखक हैं, जो राइटर हैं, जो इंटरनेट लगातार चलाते हैं, उन सब के मतलब की बहुत सारी चीजें। तेज श्वास के साथ इसको पूरा ताकत के साथ बंद करना, ताकत के साथ खोलना।
ऐसे चलाओ। खूब शक्ति लगा के बंद करो, खूब शक्ति लगा के खोलो। कंप्यूटर पर लगातार काम करने वालों के, इंटरनेट पर लगातार काम करने वालों के लिए और ऑफ़िस पर लगातार काम करने वालों के लिए एक विशेष सत्र हम बनाएँगे और उसको आप सबके सामने रखेंगे। आज का यह सत्र हमने सूक्ष्म व्यायाम का, स्थूल व्यायाम का रखा। आज के कार्यक्रम को हम यही मंत्र पाठ के साथ पूरा कर रहे हैं। ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ॐ शान्तिः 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 सर्वेभ्यो नमः। Swami News के सभी दर्शकों से आज के कार्यक्रम में यहीं विदा लेते हैं। यहाँ पर हमने कार्यक्रम पूर्ण किया। कल हम फिर से मिलेंगे और फिर से आपको और आगे के दैनिक योगाभ्यास क्रम में और हमें और क्या क्या करना चाहिए वह भी कल बताएँगे। तब तक के लिए सभी लोग करें योग, रहे निरोग। जय अजमेर, निरोगी अजमेर, जय राजस्थान, निरोगी राजस्थान, स्वस्थ भारत, समृद्ध भारत भारत माता की जय, वंदे मातरम, ओम शम।